आप देख रहे हैं एमएनएस NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज नेटवर्क में हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। अल्पसंख्यक बनाम दलित के संग्राम में फंसी सीएम ममता बनर्जी। हल्द्वानी हिंसा मास्टरमाइंड अब्दुल मलिक की अचल संपत्ति पर कार्रवाई जारी। कभी राज करने वाली कांग्रेस को छोटे-छोटे दल दे रहे घाव। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। अल्पसंख्यक बनाम दलित के संग्राम में फंसी सीएम ममता बनर्जी 6 मार्च को पीएम करेंगे महिला सम्मेलन को संबोधित। कभी टीएमसी प्रमुख ममता बनर्जी ने नंदीग्राम किसान आंदोलन को सियासी हथियार बनाकर राज्य में 3 दशक से भी अधिक पुराने दाम दलों को शासन का अंत दिया था। अब भाजपा की योजना संदेश खाली की राज्य का दूसरा नंदीग्राम बनाकर राज्य में टीएमसी के शासन को कमजोर करने की संदेश खाली में दुष्कर्म और यौन पीड़ित की शिकार होने वाले महिलाओं दलित बरादरी की है, जिनकी आबादी राज्य की आबादी की एक चौथाई है। इस मामले में अदालत का सुर बेहद तख्त है। मानवाधिकार आयोग, अनुसूचित जाति आयोग, महिला आयोग और अनुसूचित जनजाति आयोग अपनी अपनी टीमें यहां भेज चुकी है। अदालत के तख्त सुर और विभिन्न आयोगों की सक्रियता के बाद इस मामले में कुछ टीएमसी नेताओं की गिरफ्तारी हुई है। हालांकि मामले का मुख्य अभियुक्त शहजादा शेख अब भी फरार है। इस बीच अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 6 मार्च को संदेश खाली की करीबी एक महिला सम्मेलन को संबोधित करने वाले हैं। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा, पश्चिम बंगाल में महिलाएं खुद को सुरक्षित महसूस नहीं करती है और अब मीडियाकर्मी भी खुद को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। संदेश खाली में जिस तरह से पत्रकार को गिरफ्तार कर रोका गया वही निंदनीय है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। हल्द्वानी हिंसा मास्टरमाइंड अब्दुल मलिक की अचल संपत्ति पर कार्रवाई जारी। बनपुरा बवाल में मुख्य साजिशकर्ता अब्दुल मलिक पर लगातार शिकंजा कसता जा रहा है। फरार होने की वजह से चल संपत्ति कुर्क हो चुकी है। तहसील से 2.5 करोड़ की वसूली का नोटिस भी जारी कर दिया गया है। इसका भी जवाब न देने पर अचल संपत्ति की भी कुर्की की कार्रवाई की जा रही है। बनपुरा में 8 फरवरी को हुए हिंसा के मुख्य साजिशकर्ता अब्दुल मलिक को बताया गया था कि इस आधार पर पुलिस प्रशासन कार्रवाई में जुटा है। जिस जगह नगर निगम व प्रशासन अतिक्रमण तोड़ने गया था, वह जगह अब्दुल मलिक की कब्जे में थी। उस समय हुए पथराव और आगजनी में नगर निगम की 2.44 करोड़ रुपए की संपत्ति को क्षति पहुंची है। नगर निगम के इस भरपाई के लिए अब्दुल मलिक को नोटिस भी भेजा था, लेकिन इसका कोई भी जवाब नहीं मिला है। अब तहसील के जरिए वसूली की प्रक्रिया शुरू हो गई है। तहसीलदार सचिन कुमार ने बताया कि वसूली की प्रक्रिया शुरू हो गई है। सात दिन का नोटिस दिया था, जवाब नहीं मिलने पर अचल संपत्ति कुर्क करने की कार्रवाई की जाएगी। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। कभी राज करने वाली कांग्रेस को छोटे-छोटे दल दे रहे घाव, क्या सबके बुरे दौर से गुजर रही पार्टी? अपने एक सौ उनतीस साल के काल में सबसे बुरे दौर से गुजर रही है कांग्रेस पार्टी। छोटे-छोटे दल भी उसे भाव नहीं दे रहे हैं। दिल्ली और पंजाब में सत्तारूढ़ आम आदमी पार्टी इंडिया गठबंधन में तो है, लेकिन उनसे भी पहले कांग्रेस को सीट देने से इनकार कर दिया था। अब उनके कुछ सीटों पर विचार करने का वादा किया है। पश्चिम बंगाल में सत्तारूढ़ ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस ने भी अपने राज्य में कांग्रेस को सीट देने पर तस्वीर साफ नहीं की है, जबकि वह भी विपक्ष के गठबंधन का हिस्सा है। बिहार झारखंड में गठबंधन के सहयोगी राष्ट्रीय जनता दल और झारखंड मुक्ति मोर्चा से हालांकि सीट को लेकर कांग्रेस का कोई विवाद सामने नहीं आया है, लेकिन इन दोनों राज्यों में भी कांग्रेस को बहुत सीट नहीं मिलने वाली है। यूपी में सत्रह सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही कांग्रेस के नेता जब अपनी यात्रा के माध्यम से उत्तर प्रदेश पहुंचे तो इस राज्य में समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश उनके साथ नहीं थे। इसे लेकर सवाल उठने के दो दिन बाद ही सीट की स्थिति स्पष्ट हुई है। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। आप इसे इंस्टा, हाई क्विक, ट्विटर, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए हमारे साथ MNS NEWS TV पर। नमस्कार।
ये है एमएनएस न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।